लोकसभा चुनावों में हर राजनीतिक दल और राजनेता चुनाव जीतने के लिए तरह तरह के हथकंडे अपना रहे हैं। मतदाताओं को लुभाने के लिए कोई गारंटी लेकर आया है तो कोई अपने काम के बल पर मैदान में उतरा है। इसी तरह के एक राजनेता है जो कैसरगंज सीट से सांसद है। कई तरह के आरोपों की वजह से पार्टी ने अब की बार टिकट काट दिया तो बेटे को टिकट दिलवाने में कामयाब हो गए। कैसरगंज समेत आसपास की सीटों पर Brijbhushan Sharan Singh का दबदबा माना जाता है। बेटे के लिए चुनाव प्रचार में खुले तौर पर तो नहीं जा रहे हैं, लेकिन चुनाव का पूरा मैनेजमेंट उनके ही पास है। उनके बेटे करण भूषण महज एक चेहरा है। Brijbhushan Sharan Singh के बेटे करण भूषण सिंह के सामने उनके समाजवादी पार्टी ने भगत राम मिश्रा को मैदान में उतारा है। भगत राम मिश्रा भी मैदान में डटे हुए हैं। उनका दावा है कि हम यहां से चुनाव जीत जाएंगे। अब की बार जनता बृजभूषण शरण से बहुत नाराज है और बीते 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी है, जिसकी वजह से यहां का मतदाता यह मन बना चुका है कि अब की बार हम समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी को जिताएंगे। इस सीट पर जितनी बार चुनाव कराए गए हैं उनके नतीजे मिले जुले रहे हैं। यहां से कांग्रेस, भाजपा, जनता पार्टी और जनसंघ समेत सभी को नेतृत्व करने का मौका मिला है। सपा के बेनी प्रसाद वर्मा यहां से 5 बार सांसद रहे हैं। इस सीट पर कुर्मियों का बड़ा वोट बैंक है, लेकिन बीते 10 साल से Brijbhushan Sharan Singh यहां से चुनाव जीतते रहे हैं। 2019 में बृजभूषण सिंह ने बसपा के चंद्रदेव यादव को 2.5 लाख से अधिक वोटों से हराया था। वहीं 2014 में इन्होंने सपा के विनोद कुमार उर्फ पंडित सिंह को 50,000 वोटों से हराया था। वहीं 2009 के चुनावों में इन्होंने सपा के टिकट पर जीत दर्ज की थी। कैसरगंज लोकसभा सीट पर कुल 17 लाख मतदाता है। इस सीट पर पिछड़े वर्ग और ब्राह्मण मतदाताओं का दबदबा रहा है, जिनकी बदौलत बाबू साहब अपनी राजनीति चमकाते रहे हैं। 65 वर्षीय भगत राम मिश्रा बहराइच जिले के पयागपुर विधानसभा क्षेत्र के रहने वाले हैं। उनकी पत्नी श्रावस्ती जिले की पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष भी रह चुकी हैं। भगत राम मिश्रा पेशे से अधिवक्ता है। उनके पास लगभग 2500 बीघा जमीन है और उनकी गिनती देवी पाटन मंडल के बड़े किसानों में होती है। वो पूर्व सांसद ददन मिश्रा के बड़े भाई हैं। कैसरगंज लोकसभा सीट के कुछ इलाके क्षत्रिय बाहुल्य है, लेकिन गोंडा वाला इलाका ब्राह्मण बाहुल्य है। यहाँ पर ठाकुरों और ब्राह्मणों का वोट कभी एकमुश्त एक साथ नहीं गया है। पहले इस सीट को कुर्मी बाहुल्य माना जाता था, जिसकी वजह से बेनी राम वर्मा चुनाव जीतते रहे, लेकिन परिसीमन के बाद यहाँ पर काफी कुछ बदल गया। इस सीट पर 37% के करीब मुस्लिम वोटर हैं। अगर ब्राह्मणों, यादवों और मुस्लिमों को अधिकांश वोट भगत राम मिश्रा पाने में कामयाब हो गए तो करण भूषण के लिए यहाँ मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं।